पुराना मित्र है, दोनों आश्रम में रहेंगे तो दिक्कत क्या है? आश्रम में जाना ही चाहिए, बुजुर्ग हो ही गए हैं। पहले चालीस के बाद लोग वानप्रस्थ चले जाते थे, अब तो पचहत्तर अस्सी में लोग जा रहे हैं, तो आश्रम भी मिल जाए ये कम बात नहीं है। और आश्रम कोई ख़राब चीज़ नहीं है, बहुत सम्मानित जगह है। उम्र अधिक होने के बाद जाना ही चाहिए। और शिवानंद जी बेबाक बोलते हैं, उन्होंने कोई टिप्पणी बगैर सोचे समझे नहीं करते हैं। इन्होंने ठीक ही कहा है कि अब आश्रम चलिए, और अब आश्रम जाने के सिवाय दूसरा कोई रास्ता भी नहीं। अगर आश्रम मिल जाए तब, उसे आश्रम ये लोग बना नहीं सकते हैं।
जेडीयू ने सख्त आपत्ति इस पर जाहिर की है।
नहीं, जेडीयू की हैसियत नहीं है आपत्ति करने का आरजेडी के सामने। जो सरेंडर कर गया है सत्ता में चिपके रहने के लिए, वो जेडीयू का कोई जेडीयू का कोई भी नेता काउंटर नहीं कर सकता है आरजेडी को, वरना इनकी आश्रम में भी नहीं जाएंगे और यहाँ भी नहीं रहेंगे, छुट्टी हो जाएगा। सरेंडर करके रहना पड़ेगा। जब आदमी कमज़ोर हो जाता है, निरीह हो जाता है, तो रास्ता चलने वाला भी आदमी एक दो शब्द बोलता है, उस पर छींटाकशी करता है। नीतीश जी को और नीतीश जी के पार्टी को ये बर्दाश्त करना होगा।
लालू जी वहीं थे क्या? इसमें परोक्ष या परोक्ष रूप से सहमति माना जाए क्या?
अच्छा, आपको लगता है कि लालू यादव जी के पार्टी में कोई लालू जी के बिना विदाउट कंसर्न कोई बात कर सकता है? लालू जी उसको छोड़ देंगे? फ्रीडम कभी किसी को अपने प्रवक्ता को फ्रीडम ही नहीं देते हैं। शिवानंद तिवारी जी अपने मन से बोल देंगे। वो सब बैलेंस करके तालमेल के आधार पर ही बोल रहे हैं। एक दूसरे से दूसरे को अपना समझते हैं और अपनी बातों को रखते हैं। जो आगे का प्लान है ये 2025 तक नहीं जाएगा, 2000 पहले ही के बाद आश्रम भेज देंगे।